है। इस नक्शे में limpiyadhura kalapani और lipulek को नेपाल की सीमा का हिस्सा दिखाया गया है। नेपाल की कैबिनेट ने इसे अपना जायज दावा करार देते हुए कहा कि महाकाली यानी शारदा नदी का स्रोत दरअसल limpiyadhura ही है, जो फिलहाल भारत के उत्तराखंड का हिस्सा है। भारत इससे इनकार करता रहा है। नेपाल की कैबिनेट का फैसला भारत की ओर से lipulek इलाके में सीमा सड़क के उद्घाटन के 10 दिनों बाद आया है। lipulek से होकर ही तिब्बत, चीन के मानसरोवर जाने का रास्ता है। इस सड़क के बनाए जाने के बाद नेपाल ने कड़े शब्दों में भारत के कदम का विरोध किया था। भारत के कदम का विरोध काठमांडू में नेपाल की संसद से लेकर काठमांडू की सड़कों तक दिखा। दरअसल छह महीने पहले भारत ने अपना नया राजनीतिक नक्शा जारी किया था, जिसमें जम्मू और कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में दिखाया गया था। इस नक्शे में limpiyadhura kalapani और lipulek को भारत का हिस्सा बताया गया था। नेपाल इन इलाकों पर लंबे समय से अपना दावा जताता रहा है। नेपाल के कृषि और सहकारिता मामलों के मंत्री घनश्याम भूसाल ने कांतिपुर टेलीविजन से कहा, ये नई शुरुआत है, लेकिन ये नई बात नहीं है। हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि महाकाली नदी के पूरब का हिस्सा नेपाल का है। अब सरकार ने आधिकारिक तौर पर उसे नक्शे में भी शामिल कर लिया है। हालांकि घनश्याम भूसाल ने ये भी कहा है कि इस मसले पर आधिकारिक हल के लिए भारत के साथ कूटनीतिक बातचीत जारी रहेगी। माना जा रहा है कि दोनों देशों के बीच विदेश सचिव स्तर की बातचीत कोविड 19 संकट के खत्म होने के बाद हो सकती है। सोमवार को हुए नेपाली कैबिनेट के फैसले के बाद माना जा रहा है कि नेपाल की सरकार अपने अधिकारियों और स्थानीय निकायों को सरकारी दफ्तरों में इस नए नक्शे के इस्तेमाल के लिए कहेगी। इस नक्शे को शैक्षणिक संस्थानों में भी पढ़ाया जाएगा और दूसरे साझेदारों के साथ शेयर किया जाएगा। कालापानी और गुंजी के रास्ते lipulek तक नई सड़क के उद्घाटन के भारत के एकतरफा फैसले के बाद नेपाल ने कालापानी और lipulek क्षेत्रों पर अपने पुराने दावों को फिर दोहराया और काठमांडू में भारत के राजदूत और भारतीय विदेश मंत्रालय को नेपाल की चिंताओं से अवगत कराया था। इससे पहले नेपाल ने कहा था कि भारत ने जिस सड़क का निर्माण उसकी जमीन पर किया है, वो जमीन भारत को लीज पर तो दी जा सकती है, लेकिन उस पर दावा नहीं छोड़ा जा सकता। बुधवार को lipulek विवाद पर नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने एक सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, जिसमें पूर्व प्रधानमंत्रियों ने भी हिस्सा लिया था। lipulek वो इलाका है जो चीन, नेपाल और भारत की सीमाओं से लगता है। lipulek में कथित अतिक्रमण के मुद्दे को लेकर नेपाल में भारत विरोधी प्रदर्शनों का सिलसिला भी जारी है। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली की सरकार ने इस सिलसिले में भारत के समक्ष lipulek इलाके पर नेपाल के दावे को दोहराते हुए कड़े शब्दों में कूटनीतिक विरोध दर्ज कराया है। उत्तराखंड के धारचूला के पूरब में महाकाली नदी के किनारे नेपाल का दार्चुला जिला पड़ता है। महाकाली नदी नेपाल भारत की सीमा के तौर पर भी काम करती है। नेपाल सरकार का कहना है कि भारत ने उसके lipulek इलाके में 22 किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण किया है। नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। भारत चीन के बीच हुए समझौते को लेकर नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। नेपाल का कहना है कि इस समझौते के लिए ना तो भारत ने और ना ही चीन ने उसे भरोसे में लिया, जबकि प्रस्तावित सड़क उसके इलाके से होकर गुजरने वाली थी। इस सप्ताह जब काठमांडू में भारत विरोधी प्रदर्शन अपने चरम पर थे तो नेपाल ने बुधवार को एक और बड़ा फैसला किया। उसने पहली बार महाकाली नदी से लगे सीमावर्ती इलाके में आर्म्ड पुलिस फोर्स एपीएफ की एक टीम भेजी है। कालापानी से लगे छांगरू गांव में एपीएफ ने एक सीमा चौकी स्थापित की है। एपीएफ का ढांचा भारत के सशस्त्र सीमा बल और भारत तिब्बत सीमा पुलिस की तरह ही है। साल 1816 में हुई सुगौली की संधि पर दस्तखत के 204 साल बाद नेपाल ने आखिरकार तीन देशों की सीमा से लगने वाले अपने इस इलाके की सुरक्षा के लिए कदम उठाया है। दो साल तक चले ब्रिटेन नेपाल युद्ध के बाद सुगौली की संधि हुई थी, जिसके तहत महाकाली नदी के पश्चिमी इलाके की जीती हुई जमीन पर नेपाल को अपना कब्जा छोड़ना पड़ा था। कालापानी विवाद के बाद इस सप्ताह lipulek को लेकर काठमांडू में हुए विरोध प्रदर्शन और भारत नेपाल के कूटनीतिक घमासान से एक बार फिर दोनों देशों के संबंधों में खटास आ गई है। हालांकि विवाद के कुछ एक मुद्दों को छोड़ दें तो दोनों देशों के संबंध हाल के समय में तकरीबन मधुर ही रहे हैं। इसी महीने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केपी शर्मा ओली ने कोविड 19 की महामारी के खिलाफ एकजुट रहने की प्रतिबद्धता जताई थी। लेकिन lipulek में भारत के सड़क बनाने की घटना ने कई नेपालियों को नाराज कर दिया है। यहां तक कि प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली को ये स्पष्ट करना पड़ा कि नेपाल अपनी जमीन का एक इंच भी नहीं छोड़ेगा। ऐसे में सवाल उठता है कि अचानक पैदा हुए lipulek विवाद के कारण क्या भारत नेपाल मैत्री खत्म हो जाएगी? महाकाली नदी के उद्गम वाला ये पहाड़ी इलाका नेपाल के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? और ये सवाल भी उतना ही मायने रखता है कि lipulek भारत के लिए भी रणनीतिक दृष्टि से इतना अहम क्यों है? नेपाल भारत संबंधों पर कई भारतीय विश्लेषकों का कहना है कि सभ्यता, संस्कृति, इतिहास और भूगोल की दृष्टि से कोई भी दो देश इतनी नजदीकी नहीं रखते हैं जितने की भारत और नेपाल हैं। लेकिन 1800 किलोमीटर लंबी सीमा पर दोनों देशों के दरमियान कभी न खत्म होने वाले कई सीमा विवाद भी हैं। दोनों देशों की सरहद ज्यादातर खुली हुई और आड़ी तिरछी भी है। हालांकि अब सीमा पर चौकसी के लिए सुरक्षा बलों की तैनाती बढ़ी है। मुश्किल इस बात को लेकर ज्यादा है कि दोनों देशों की सीमाओं का निर्धारण पूरी तरह से नहीं हो पाया है। महाकाली यानी शारदा और गंडक यानी नारायणी जैसी नदियां दोनों इलाकों में सीमांकन तय करती हैं। वहां मॉनसून के दिनों में आने वाली बाढ़ से तस्वीर बदल जाती है। नदियों का रुख भी साल दर साल बदलता रहता है। कई जगहों पर तो सीमा तय करने वाले पुराने खंभे अभी भी खड़े हैं, लेकिन स्थानीय लोग भी उनकी कद्र नहीं करते। सामान्य परिस्थितियों में लोगों का एक देश से दूसरे देश आना जाना लगा रहता है। भारत और नेपाल के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस सालों की साझा कोशिश के बावजूद अभी तक कोई ऐसा नक्शा नहीं बना पाए हैं जिस पर दोनों देश सहमत हों। नेपाल के सर्वे विभाग के पूर्व महानिदेशक बुद्धिनारायण श्रेष्ठ की रिपोर्ट के मुताबिक साल 1850 और 1856 में भारत और नेपाली अधिकारियों ने मिलकर एक नक्शा तैयार किया था। बुद्धिनारायण श्रेष्ठ के मुताबिक महाकाली नदी limpiyadhura कालापानी से उत्तर पश्चिम में 16 किलोमीटर दूर से निकलती है और सुगौली की संधि में इस नदी को दोनों देशों की सरहद करार दिया गया था। इसलिए इससे साबित होता है कि कालापानी नेपाल का हिस्सा है। लेकिन भारत इन नक्शों को सबूत के तौर पर स्वीकार करने से इनकार करता है। भारतीय पक्ष का कहना है कि इसकी जगह 1875 के नक्शे पर विचार किया जाना चाहिए, जिसमें महाकाली नदी का उद्गम कालापानी के पूर्व में दिखलाया गया था। गौरतलब है कि 1875 के नक्शे पर नेपाल के दस्तखत नहीं हैं। काठमांडू में इस मामले पर जानकारी रखने वाले अधिकारियों का कहना है कि नेपाल और भारत की सीमा के निर्धारण का काम ज्यादातर पूरा कर लिया गया है। हालांकि नदी वाले इलाकों में ये काम पूरा नहीं हो पाया है। नेपाल की पश्चिमी सीमा पर महाकाली नदी और दक्षिणी सीमा पर गंडक नदी दोनों देशों की सीमा निर्धारण करती है, लेकिन यहाँ नक्शा तय करने का काम अभी भी अधूरा है। दोनों देशों के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस महाकाली और गंडक नदी पर सीमांकन के बिंदुओं के निर्धारण पर सहमत नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि नदियों के बहाव की दिशा बदलती रहती है। इन नदियों का रुख बीते दशकों में लगातार बदलता रहा है। lipulek का विवाद ऐसे ही इलाके से जुड़ा हुआ है। नेपाल का कहना रहा है कि lipulek पर्वत महाकाली नदी के पूर्व में स्थित है।
जिसकी वजह से कुदरती तौर पर यह इलाका नेपाल का हिस्सा बन जाता है और ये बात सुगौली की संधि में भी साफ तौर पर कही गई है। एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के अनुसार सुगौली की संधि से ब्रिटेन नेपाल युद्ध की औपचारिक तौर पर समाप्ति हुई थी। संधि की शर्तों के तहत नेपाल ने तराई के विवादास्पद इलाके और महाकाली नदी के पश्चिम में सतलुज नदी के किनारे तक जीती हुई जमीन पर अपना दावा छोड़ दिया था। अगर सुगौली की संधि ये स्पष्ट रूप से कहती है कि महाकाली नदी का पूर्व का इलाका नेपाल का है, तो फिर समस्या कहाँ है? नेपाली इतिहासकारों और सर्वे अधिकारियों का कहना है कि दोनों देशों के बीच गलतफहमी इस बात को लेकर है कि महाकाली नदी का उद्गम स्थल कहाँ है और विवाद की जड़ यही है। इसीलिए सवाल उठता है कि महाकाली नदी कहाँ से निकलती है, limpiyadhura की पहाड़ियों से या फिर lipulek से। गुंजी गांव के पास जहां lipulek जाने वाली सीमा सड़क बीते शुक्रवार खोली गई थी, वहां दो छोटी नदियां आकर मिलती है। एक धारा दक्षिण पूर्व के limpiyadhura की पहाड़ियों से निकलकर आती है तो दूसरी धारा दक्षिण में lipulek से आती है। नेपाल के विशेषज्ञ और अधिकारियों का कहना है कि महाकाली नदी limpiyadhura से निकलकर उत्तर पश्चिम में भारत के उत्तराखंड की ओर बढ़ती है, लेकिन इसके ठीक उलट भारतीय पक्ष का कहना है कि महाकाली नदी का रुख नेपाल की ओर उत्तर पूर्व में है। उनका कहना है कि lipulek से निकलने वाली जलधारा ही दरअसल महाकाली नदी का स्रोत है और इसी से दोनों पड़ोसी देशों की सीमाओं का निर्धारण होता है। आठ मई को lipulek के लिए सड़क मार्ग खोले जाने के बाद आई नेपाल की कड़ी प्रतिक्रिया पर भारत ने इस फैसले का बचाव करते हुए कहा कि किसी भी नेपाली क्षेत्र का अतिक्रमण नहीं किया गया है और ये सीमा सड़क कैलाश मानसरोवर की पारंपरिक धार्मिक यात्रा के रूट पर ही बनाई गई है। लेकिन नेपाली इतिहासकारों, अधिकारियों और जहां से भारत ने 8 मई को lipulek जाने वाली सड़क का रास्ता खोला है, यानी गुंजी गांव के लोगों का ये कहना है कि नेपाली पक्ष के पास इस बात को लेकर पर्याप्त सबूत हैं कि सुगौली की संधि के अनुसार lipulek और उस इलाके के कई गांव नेपाली क्षेत्र में आते हैं। विवाद दूसरे इलाकों को लेकर भी है। नेपाल की सरकार लगातार इस बात पर जोर देती रही है कि lipulek और गुंजी गांव के अलावा भारत ने महाकाली नदी के उत्तर में उससे लगे कई इलाकों पर भी अपना कब्जा कर रखा है, जिसमें kalapani भी शामिल है। kalapani में भारत चीन युद्ध के दौरान 1950 में आईटीबीपी ने अपनी चौकी स्थापित की थी। इसके अलावा सुदूर पश्चिम में स्थित limpiyadhura को लेकर भी दोनों देशों के बीच विवाद है। वहीं नेपाल की राष्ट्रीय राजनीति में तीन दशक से भी ज्यादा समय से महाकाली kalapani का मुद्दा उठता रहा है। नेपाल के सर्वे विभाग के अधिकारियों का कहना है कि lipulek और kalapani हिमालय क्षेत्र के सुदूर इलाके हैं जहां पहुंचना बहुत मुश्किल है और वहां कोई इंसानी आबादी नहीं रहती। यही वजह है कि नेपाल ने वहां सीमा सुरक्षा चौकी स्थापित नहीं की।
अधिकारी ये भी कहते हैं कि सुगौली की संधि के अलावा नेपाल के पास और भी सबूत हैं, जिनमें संधि पर दस्तखत से पहले ब्रितानी अधिकारियों को लिखी चिट्ठी और उस दौर के दस्तावेज शामिल हैं। नेपाल कालापानी और गुंजी के स्थानीय लोगों की मालगुजारी रसीद और नेपाली मतदाता होने का पहचान पत्र भी सबूत के तौर पर दिखा रहा है। इसके अलावा साल 1908 में मानसरोवर की यात्रा करने वाले भारतीय संत योगी भगवान श्रीहंस और 30 और 40 के दशक में वहां जाने वाले स्वामी प्रणवानंद ने भी अपने यात्रा संस्मरणों में lipulek के दक्षिण में छांगरू गांव में नेपाली सुरक्षाकर्मियों की मौजूदगी के बारे में विस्तार से लिखा है। कई नेपाली अधिकारियों और पत्रकारों ने बीते दशकों में कालापानी की यात्रा के बाद वहां के स्थानीय लोगों के पास मौजूद उनके नेपाली दस्तावेज इकट्ठा किए हैं। इनमें lipulek से लगे गुंजी गांव और कालापानी के आसपास के गांव भी शामिल हैं। भारत नेपाल के दावे को खारिज करता रहा है। काठमांडू में भारतीय दूतावास और उसके विदेश मंत्रालय ने अपनी तरफ से माहौल शांत करने की कोशिश करते हुए कहा है कि दोनों देशों के विदेश सचिव स्तर की वार्ता में इन मुद्दों पर बात की जाएगी। नेपाल में संसद से सड़क तक भारत विरोधी नारे गूंज रहे हैं और इसके बावजूद कालापानी और lipulek को लेकर दोनों देशों के बीच छिड़ा विवाद सुलझता हुआ नहीं दिख रहा। नेपाल की कैबिनेट ने एक अहम फैसले में नेपाल का नया राजनीतिक नक्शा जारी किया है। इस नक्शे में limpiyadhura कालापानी और lipulek को नेपाल की सीमा का हिस्सा दिखाया गया है। नेपाल की कैबिनेट ने इसे अपना जायज दावा करार देते हुए कहा कि महाकाली यानी शारदा नदी का स्रोत दरअसल limpiyadhura ही है, जो फिलहाल भारत के उत्तराखंड का हिस्सा है। भारत इससे इनकार करता रहा है। नेपाल की कैबिनेट का फैसला भारत की ओर से lipulek इलाके में सीमा सड़क के उद्घाटन के 10 दिनों बाद आया है। lipulek से होकर ही तिब्बत, चीन के मानसरोवर जाने का रास्ता है। इस सड़क के बनाए जाने के बाद नेपाल ने कड़े शब्दों में भारत के कदम का विरोध किया था। भारत के कदम का विरोध काठमांडू में नेपाल की संसद से लेकर काठमांडू की सड़कों तक दिखा। दरअसल छह महीने पहले भारत ने अपना नया राजनीतिक नक्शा जारी किया था, जिसमें जम्मू और कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में दिखाया गया था। इस नक्शे में limpiyadhura कालापानी और lipulek को भारत का हिस्सा बताया गया था। नेपाल इन इलाकों पर लंबे समय से अपना दावा जताता रहा है। नेपाल के कृषि और सहकारिता मामलों के मंत्री घनश्याम भूसाल ने कांतिपुर टेलीविजन से कहा, ये नई शुरुआत है, लेकिन ये नई बात नहीं है। हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि महाकाली नदी के पूरब का हिस्सा नेपाल का है। अब सरकार ने आधिकारिक तौर पर उसे नक्शे में भी शामिल कर लिया है। हालांकि घनश्याम भूसाल ने ये भी कहा है कि इस मसले पर आधिकारिक हल के लिए भारत के साथ कूटनीतिक बातचीत जारी रहेगी।
माना जा रहा है कि दोनों देशों के बीच विदेश सचिव स्तर की बातचीत कोविड 19 संकट के खत्म होने के बाद हो सकती है। सोमवार को हुए नेपाली कैबिनेट के फैसले के बाद माना जा रहा है कि नेपाल की सरकार अपने अधिकारियों और स्थानीय निकायों को सरकारी दफ्तरों में इस नए नक्शे के इस्तेमाल के लिए कहेगी। इस नक्शे को शैक्षणिक संस्थानों में भी पढ़ाया जाएगा और दूसरे साझेदारों के साथ शेयर किया जाएगा। कालापानी और गुंजी के रास्ते lipulek तक नई सड़क के उद्घाटन के भारत के एकतरफा फैसले के बाद नेपाल ने कालापानी और lipulek क्षेत्रों पर अपने पुराने दावों को फिर दोहराया और काठमांडू में भारत के राजदूत और भारतीय विदेश मंत्रालय को नेपाल की चिंताओं से अवगत कराया था। इससे पहले नेपाल ने कहा था कि भारत ने जिस सड़क का निर्माण उसकी जमीन पर किया है, वो जमीन भारत को लीज पर तो दी जा सकती है, लेकिन उस पर दावा नहीं छोड़ा जा सकता। बुधवार को lipulek विवाद पर नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने एक सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, जिसमें पूर्व प्रधानमंत्रियों ने भी हिस्सा लिया था। lipulek वो इलाका है जो चीन, नेपाल और भारत की सीमाओं से लगता है। lipulek में कथित अतिक्रमण के मुद्दे को लेकर नेपाल में भारत विरोधी प्रदर्शनों का सिलसिला भी जारी है। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली की सरकार ने इस सिलसिले में भारत के समक्ष lipulek इलाके पर नेपाल के दावे को दोहराते हुए कड़े शब्दों में कूटनीतिक विरोध दर्ज कराया है। उत्तराखंड के धारचूला के पूरब में महाकाली नदी के किनारे नेपाल का दार्चुला जिला पड़ता है। महाकाली नदी नेपाल भारत की सीमा के तौर पर भी काम करती है। नेपाल सरकार का कहना है कि भारत ने उसके lipulek इलाके में 22 किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण किया है। नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। भारत चीन के बीच हुए समझौते को लेकर नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। नेपाल का कहना है कि इस समझौते के लिए ना तो भारत ने और ना ही चीन ने उसे भरोसे में लिया, जबकि प्रस्तावित सड़क उसके इलाके से होकर गुजरने वाली थी। इस सप्ताह जब काठमांडू में भारत विरोधी प्रदर्शन अपने चरम पर थे तो नेपाल ने बुधवार को एक और बड़ा फैसला किया। उसने पहली बार महाकाली नदी से लगे सीमावर्ती इलाके में आर्म्ड पुलिस फोर्स एपीएफ की एक टीम भेजी है। कालापानी से लगे छांगरू गांव में एपीएफ ने एक सीमा चौकी स्थापित की है। एपीएफ का ढांचा भारत के सशस्त्र सीमा बल और भारत तिब्बत सीमा पुलिस की तरह ही है।
साल 1816 में हुई सुगौली की संधि पर दस्तखत के 204 साल बाद नेपाल ने आखिरकार तीन देशों की सीमा से लगने वाले अपने इस इलाके की सुरक्षा के लिए कदम उठाया है। दो साल तक चले ब्रिटेन नेपाल युद्ध के बाद सुगौली की संधि हुई थी, जिसके तहत महाकाली नदी के पश्चिमी इलाके की जीती हुई जमीन पर नेपाल को अपना कब्जा छोड़ना पड़ा था। कालापानी विवाद के बाद इस सप्ताह lipulek को लेकर काठमांडू में हुए विरोध प्रदर्शन और भारत नेपाल के कूटनीतिक घमासान से एक बार फिर दोनों देशों के संबंधों में खटास आ गई है। हालांकि विवाद के कुछ एक मुद्दों को छोड़ दें तो दोनों देशों के संबंध हाल के समय में तकरीबन मधुर ही रहे हैं। इसी महीने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केपी शर्मा ओली ने कोविड 19 की महामारी के खिलाफ एकजुट रहने की प्रतिबद्धता जताई थी, लेकिन lipulek में भारत के सड़क बनाने की घटना ने कई नेपालियों को नाराज कर दिया है। यहां तक कि प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली को ये स्पष्ट करना पड़ा कि नेपाल अपनी जमीन का एक इंच भी नहीं छोड़ेगा। ऐसे में सवाल उठता है कि अचानक पैदा हुए lipulek विवाद के कारण क्या भारत नेपाल मैत्री खत्म हो जाएगी? महाकाली नदी के उद्गम वाला ये पहाड़ी इलाका नेपाल के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? और ये सवाल भी उतना ही मायने रखता है कि lipulek भारत के लिए भी रणनीतिक दृष्टि से इतना अहम क्यों है? नेपाल भारत संबंधों पर कई भारतीय विश्लेषकों का कहना है कि सभ्यता, संस्कृति, इतिहास और भूगोल की दृष्टि से कोई भी दो देश इतनी नजदीकी नहीं रखते हैं जितने की भारत और नेपाल हैं। लेकिन 1800 किलोमीटर लंबी सीमा पर दोनों देशों के दरमियान कभी न खत्म होने वाले कई सीमा विवाद भी हैं। दोनों देशों की सरहद ज्यादातर खुली हुई और आड़ी तिरछी भी है। हालांकि अब सीमा पर चौकसी के लिए सुरक्षा बलों की तैनाती बढ़ी है। मुश्किल इस बात को लेकर ज्यादा है कि दोनों देशों की सीमाओं का निर्धारण पूरी तरह से नहीं हो पाया है। महाकाली यानी शारदा और गंडक यानी नारायणी जैसी नदियां दोनों इलाकों में सीमांकन तय करती हैं। वहां मॉनसून के दिनों में आने वाली बाढ़ से तस्वीर बदल जाती है। नदियों का रुख भी साल दर साल बदलता रहता है। कई जगहों पर तो सीमा तय करने वाले पुराने खंभे अभी भी खड़े हैं, लेकिन स्थानीय लोग भी उनकी कद्र नहीं करते। सामान्य परिस्थितियों में लोगों का एक देश से दूसरे देश आना जाना लगा रहता है। भारत और नेपाल के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस सालों की साझा कोशिश के बावजूद अभी तक कोई ऐसा नक्शा नहीं बना पाए हैं जिस पर दोनों देश सहमत हों। नेपाल के सर्वे विभाग के पूर्व महानिदेशक बुद्धिनारायण श्रेष्ठ की रिपोर्ट के मुताबिक साल 1850 और 1856 में भारत और नेपाली अधिकारियों ने मिलकर एक नक्शा तैयार किया था। बुद्धिनारायण श्रेष्ठ के मुताबिक महाकाली नदी limpiyadhura कालापानी से उत्तर पश्चिम में 16 किलोमीटर दूर से निकलती है और सुगौली की संधि में इस नदी को दोनों देशों की सरहद करार दिया गया था।
इसलिए इससे साबित होता है कि कालापानी नेपाल का हिस्सा है। लेकिन भारत इन नक्शों को सबूत के तौर पर स्वीकार करने से इनकार करता है। भारतीय पक्ष का कहना है कि इसकी जगह 1875 के नक्शे पर विचार किया जाना चाहिए, जिसमें महाकाली नदी का उद्गम कालापानी के पूर्व में दिखलाया गया था। गौरतलब है कि 1875 के नक्शे पर नेपाल के दस्तखत नहीं हैं। काठमांडू में इस मामले पर जानकारी रखने वाले अधिकारियों का कहना है कि नेपाल और भारत की सीमा के निर्धारण का काम ज्यादातर पूरा कर लिया गया है। हालांकि नदी वाले इलाकों में ये काम पूरा नहीं हो पाया है। नेपाल की पश्चिमी सीमा पर महाकाली नदी और दक्षिणी सीमा पर गंडक नदी दोनों देशों की सीमा निर्धारण करती है, लेकिन यहाँ नक्शा तय करने का काम अभी भी अधूरा है। दोनों देशों के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस महाकाली और गंडक नदी पर सीमांकन के बिंदुओं के निर्धारण पर सहमत नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि नदियों के बहाव की दिशा बदलती रहती है। इन नदियों का रुख बीते दशकों में लगातार बदलता रहा है। lipulek का विवाद ऐसे ही इलाके से जुड़ा हुआ है। नेपाल का कहना रहा है कि lipulek पर्वत महाकाली नदी के पूर्व में स्थित है, जिसकी वजह से कुदरती तौर पर यह इलाका नेपाल का हिस्सा बन जाता है और ये बात सुगौली की संधि में भी साफ तौर पर कही गई है। एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के अनुसार सुगौली की संधि से ब्रिटेन नेपाल युद्ध की औपचारिक तौर पर समाप्ति हुई थी। संधि की शर्तों के तहत नेपाल ने तराई के विवादास्पद इलाके और महाकाली नदी के पश्चिम में सतलुज नदी के किनारे तक जीती हुई जमीन पर अपना दावा छोड़ दिया था। अगर सुगौली की संधि ये स्पष्ट रूप से कहती है कि महाकाली नदी का पूर्व का इलाका नेपाल का है, तो फिर समस्या कहाँ है? नेपाली इतिहासकारों और सर्वे अधिकारियों का कहना है कि दोनों देशों के बीच गलतफहमी इस बात को लेकर है कि महाकाली नदी का उद्गम स्थल कहाँ है और विवाद की जड़ यही है। इसीलिए सवाल उठता है कि महाकाली नदी कहाँ से निकलती है, limpiyadhura की पहाड़ियों से या फिर lipulek से। गुंजी गांव के पास जहां lipulek जाने वाली सीमा सड़क बीते शुक्रवार खोली गई थी, वहां दो छोटी नदियां आकर मिलती है। एक धारा दक्षिण पूर्व के limpiyadhura की पहाड़ियों से निकलकर आती है, तो दूसरी धारा दक्षिण में lipulek से आती है। नेपाल के विशेषज्ञ और अधिकारियों का कहना है कि महाकाली नदी limpiyadhura से निकलकर उत्तर पश्चिम में भारत के उत्तराखंड की ओर बढ़ती है, लेकिन इसके ठीक उलट भारतीय पक्ष का कहना है कि महाकाली नदी का रुख नेपाल की ओर उत्तर पूर्व में है। उनका कहना है कि lipulek से निकलने वाली जलधारा ही दरअसल महाकाली नदी का स्रोत है और इसी से दोनों पड़ोसी देशों की सीमाओं का निर्धारण होता है।
आठ मई को lipulek के लिए सड़क मार्ग खोले जाने के बाद आई नेपाल की कड़ी प्रतिक्रिया पर भारत ने इस फैसले का बचाव करते हुए कहा कि किसी भी नेपाली क्षेत्र का अतिक्रमण नहीं किया गया है और ये सीमा सड़क कैलाश मानसरोवर की पारंपरिक धार्मिक यात्रा के रूट पर ही बनाई गई है। लेकिन नेपाली इतिहासकारों, अधिकारियों और जहां से भारत ने 8 मई को lipulek जाने वाली सड़क का रास्ता खोला है, यानी गुंजी गांव के लोगों का ये कहना है कि नेपाली पक्ष के पास इस बात को लेकर पर्याप्त सबूत हैं कि सुगौली की संधि के अनुसार lipulek और उस इलाके के कई गांव नेपाली क्षेत्र में आते हैं। विवाद दूसरे इलाकों को लेकर भी है। नेपाल की सरकार लगातार इस बात पर जोर देती रही है कि lipulek और गुंजी गांव के अलावा भारत ने महाकाली नदी के उत्तर में उससे लगे कई इलाकों पर भी अपना कब्जा कर रखा है, जिसमें kalapani भी शामिल है। kalapani में भारत चीन युद्ध के दौरान 1950 में आईटीबीपी ने अपनी चौकी स्थापित की थी। इसके अलावा सुदूर पश्चिम में स्थित limpiyadhura को लेकर भी दोनों देशों के बीच विवाद है। वहीं नेपाल की राष्ट्रीय राजनीति में तीन दशक से भी ज्यादा समय से महाकाली kalapani का मुद्दा उठता रहा है। नेपाल के सर्वे विभाग के अधिकारियों का कहना है कि lipulek और kalapani हिमालय क्षेत्र के सुदूर इलाके हैं जहां पहुंचना बहुत मुश्किल है और वहां कोई इंसानी आबादी नहीं रहती। यही वजह है कि नेपाल ने वहां सीमा सुरक्षा चौकी स्थापित नहीं की। अधिकारी ये भी कहते हैं कि सुगौली की संधि के अलावा नेपाल के पास और भी सबूत हैं, जिनमें संधि पर दस्तखत से पहले ब्रितानी अधिकारियों को लिखी चिट्ठी और उस दौर के दस्तावेज शामिल हैं। नेपाल kalapani और गुंजी के स्थानीय लोगों की मालगुजारी रसीद और नेपाली मतदाता होने का पहचान पत्र भी सबूत के तौर पर दिखा रहा है। इसके अलावा साल 1908 में मानसरोवर की यात्रा करने वाले भारतीय संत योगी भगवान श्रीहंस और 30 और 40 के दशक में वहां जाने वाले स्वामी प्रणवानंद ने भी अपने यात्रा संस्मरणों में lipulek के दक्षिण में छांगरू गांव में नेपाली सुरक्षाकर्मियों की मौजूदगी के बारे में विस्तार से लिखा है। कई नेपाली अधिकारियों और पत्रकारों ने बीते दशकों में kalapani की यात्रा के बाद वहां के स्थानीय लोगों के पास मौजूद उनके नेपाली दस्तावेज इकट्ठा किए हैं। इनमें lipulek से लगे गुंजी गांव और kalapani के आसपास के गांव भी शामिल हैं। भारत नेपाल के दावे को खारिज करता रहा है। काठमांडू में भारतीय दूतावास और उसके विदेश मंत्रालय ने अपनी तरफ से माहौल शांत करने की कोशिश करते हुए कहा है कि दोनों देशों के विदेश सचिव स्तर की वार्ता में इन मुद्दों पर बात की जाएगी। नेपाल में संसद से सड़क तक भारत विरोधी नारे गूंज रहे हैं और इसके बावजूद kalapani और lipulek को लेकर दोनों देशों के बीच छिड़ा विवाद सुलझता हुआ नहीं दिख रहा।
नेपाल की कैबिनेट ने एक अहम फैसले में नेपाल का नया राजनीतिक नक्शा जारी किया है। इस नक्शे में limpiyadhura, कालापानी और lipulek को नेपाल की सीमा का हिस्सा दिखाया गया है। नेपाल की कैबिनेट ने इसे अपना जायज दावा करार देते हुए कहा कि महाकाली यानी शारदा नदी का स्रोत दरअसल limpiyadhura ही है, जो फिलहाल भारत के उत्तराखंड का हिस्सा है। भारत इससे इनकार करता रहा है। नेपाल की कैबिनेट का फैसला भारत की ओर से lipulek इलाके में सीमा सड़क के उद्घाटन के 10 दिनों बाद आया है। lipulek से होकर ही तिब्बत, चीन के मानसरोवर जाने का रास्ता है। इस सड़क के बनाए जाने के बाद नेपाल ने कड़े शब्दों में भारत के कदम का विरोध किया था। भारत के कदम का विरोध काठमांडू में नेपाल की संसद से लेकर काठमांडू की सड़कों तक दिखा। दरअसल छह महीने पहले भारत ने अपना नया राजनीतिक नक्शा जारी किया था, जिसमें जम्मू और कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में दिखाया गया था। इस नक्शे में limpiyadhura, कालापानी और lipulek को भारत का हिस्सा बताया गया था। नेपाल इन इलाकों पर लंबे समय से अपना दावा जताता रहा है। नेपाल के कृषि और सहकारिता मामलों के मंत्री घनश्याम भूसाल ने कांतिपुर टेलीविजन से कहा, ये नई शुरुआत है, लेकिन ये नई बात नहीं है। हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि महाकाली नदी के पूरब का हिस्सा नेपाल का है। अब सरकार ने आधिकारिक तौर पर उसे नक्शे में भी शामिल कर लिया है। हालांकि घनश्याम भूसाल ने ये भी कहा है कि इस मसले पर आधिकारिक हल के लिए भारत के साथ कूटनीतिक बातचीत जारी रहेगी। माना जा रहा है कि दोनों देशों के बीच विदेश सचिव स्तर की बातचीत कोविड 19 संकट के खत्म होने के बाद हो सकती है। सोमवार को हुए नेपाली कैबिनेट के फैसले के बाद माना जा रहा है कि नेपाल की सरकार अपने अधिकारियों और स्थानीय निकायों को सरकारी दफ्तरों में इस नए नक्शे के इस्तेमाल के लिए कहेगी। इस नक्शे को शैक्षणिक संस्थानों में भी पढ़ाया जाएगा और दूसरे साझेदारों के साथ शेयर किया जाएगा। कालापानी और गुंजी के रास्ते lipulek तक नई सड़क के उद्घाटन के भारत के एकतरफा फैसले के बाद नेपाल ने कालापानी और lipulek क्षेत्रों पर अपने पुराने दावों को फिर दोहराया और काठमांडू में भारत के राजदूत और भारतीय विदेश मंत्रालय को नेपाल की चिंताओं से अवगत कराया था। इससे पहले नेपाल ने कहा था कि भारत ने जिस सड़क का निर्माण उसकी जमीन पर किया है, वो जमीन भारत को लीज पर तो दी जा सकती है, लेकिन उस पर दावा नहीं छोड़ा जा सकता। बुधवार को lipulek विवाद पर नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने एक सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, जिसमें पूर्व प्रधानमंत्रियों ने भी हिस्सा लिया था। lipulek वो इलाका है जो चीन, नेपाल और भारत की सीमाओं से लगता है।
lipulek में कथित अतिक्रमण के मुद्दे को लेकर नेपाल में भारत विरोधी प्रदर्शनों का सिलसिला भी जारी है। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली की सरकार ने इस सिलसिले में भारत के समक्ष lipulek इलाके पर नेपाल के दावे को दोहराते हुए कड़े शब्दों में कूटनीतिक विरोध दर्ज कराया है। उत्तराखंड के धारचूला के पूरब में महाकाली नदी के किनारे नेपाल का दार्चुला जिला पड़ता है। महाकाली नदी नेपाल भारत की सीमा के तौर पर भी काम करती है। नेपाल सरकार का कहना है कि भारत ने उसके lipulek इलाके में 22 किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण किया है। नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। भारत चीन के बीच हुए समझौते को लेकर नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। नेपाल का कहना है कि इस समझौते के लिए ना तो भारत ने और ना ही चीन ने उसे भरोसे में लिया, जबकि प्रस्तावित सड़क उसके इलाके से होकर गुजरने वाली थी। इस सप्ताह जब काठमांडू में भारत विरोधी प्रदर्शन अपने चरम पर थे तो नेपाल ने बुधवार को एक और बड़ा फैसला किया। उसने पहली बार महाकाली नदी से लगे सीमावर्ती इलाके में आर्म्ड पुलिस फोर्स एपीएफ की एक टीम भेजी है। कालापानी से लगे छांगरू गांव में एपीएफ ने एक सीमा चौकी स्थापित की है। एपीएफ का ढांचा भारत के सशस्त्र सीमा बल और भारत तिब्बत सीमा पुलिस की तरह ही है। साल 1816 में हुई सुगौली की संधि पर दस्तखत के 204 साल बाद नेपाल ने आखिरकार तीन देशों की सीमा से लगने वाले अपने इस इलाके की सुरक्षा के लिए कदम उठाया है। दो साल तक चले ब्रिटेन नेपाल युद्ध के बाद सुगौली की संधि हुई थी, जिसके तहत महाकाली नदी के पश्चिमी इलाके की जीती हुई जमीन पर नेपाल को अपना कब्जा छोड़ना पड़ा था। कालापानी विवाद के बाद इस सप्ताह lipulek को लेकर काठमांडू में हुए विरोध प्रदर्शन और भारत नेपाल के कूटनीतिक घमासान से एक बार फिर दोनों देशों के संबंधों में खटास आ गई है। हालांकि विवाद के कुछ एक मुद्दों को छोड़ दें तो दोनों देशों के संबंध हाल के समय में तकरीबन मधुर ही रहे हैं। इसी महीने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केपी शर्मा ओली ने कोविड 19 की महामारी के खिलाफ एकजुट रहने की प्रतिबद्धता जताई थी।
लेकिन lipulek में भारत के सड़क बनाने की घटना ने कई नेपालियों को नाराज कर दिया है। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली को ये स्पष्ट करना पड़ा कि नेपाल अपनी जमीन का एक इंच भी नहीं छोड़ेगा। ऐसे में सवाल उठता है कि अचानक पैदा हुए lipulek विवाद के कारण क्या भारत नेपाल मैत्री खत्म हो जाएगी? महाकाली नदी के उद्गम वाला ये पहाड़ी इलाका नेपाल के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? और ये सवाल भी उतना ही मायने रखता है कि lipulek भारत के लिए भी रणनीतिक दृष्टि से इतना अहम क्यों है? नेपाल भारत संबंधों पर कई भारतीय विश्लेषकों का कहना है कि सभ्यता, संस्कृति, इतिहास और भूगोल की दृष्टि से कोई भी दो देश इतनी नजदीकी नहीं रखते हैं जितने की भारत और नेपाल हैं। लेकिन 1800 किलोमीटर लंबी सीमा पर दोनों देशों के दरमियान कभी न खत्म होने वाले कई सीमा विवाद भी हैं। दोनों देशों की सरहद ज्यादातर खुली हुई और आड़ी तिरछी भी है। हालांकि अब सीमा पर चौकसी के लिए सुरक्षा बलों की तैनाती बढ़ी है। मुश्किल इस बात को लेकर ज्यादा है कि दोनों देशों की सीमाओं का निर्धारण पूरी तरह से नहीं हो पाया है। महाकाली यानी शारदा और गंडक यानी नारायणी जैसी नदियां दोनों इलाकों में सीमांकन तय करती हैं। वहां मॉनसून के दिनों में आने वाली बाढ़ से तस्वीर बदल जाती है। नदियों का रुख भी साल दर साल बदलता रहता है। कई जगहों पर तो सीमा तय करने वाले पुराने खंभे अभी भी खड़े हैं, लेकिन स्थानीय लोग भी उनकी कद्र नहीं करते। सामान्य परिस्थितियों में लोगों का एक देश से दूसरे देश आना जाना लगा रहता है। भारत और नेपाल के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस सालों की साझा कोशिश के बावजूद अभी तक कोई ऐसा नक्शा नहीं बना पाए हैं जिस पर दोनों देश सहमत हों। नेपाल के सर्वे विभाग के पूर्व महानिदेशक बुद्धिनारायण श्रेष्ठ की रिपोर्ट के मुताबिक साल 1850 और 1856 में भारत और नेपाली अधिकारियों ने मिलकर एक नक्शा तैयार किया था। बुद्धिनारायण श्रेष्ठ के मुताबिक महाकाली नदी limpiyadhura कालापानी से उत्तर पश्चिम में 16 किलोमीटर दूर से निकलती है और सुगौली की संधि में इस नदी को दोनों देशों की सरहद करार दिया गया था। इसलिए इससे साबित होता है कि कालापानी नेपाल का हिस्सा है। लेकिन भारत इन नक्शों को सबूत के तौर पर स्वीकार करने से इनकार करता है। भारतीय पक्ष का कहना है कि इसकी जगह 1875 के नक्शे पर विचार किया जाना चाहिए, जिसमें महाकाली नदी का उद्गम कालापानी के पूर्व में दिखलाया गया था। गौरतलब है कि 1875 के नक्शे पर नेपाल के दस्तखत नहीं हैं। काठमांडू में इस मामले पर जानकारी रखने वाले अधिकारियों का कहना है कि नेपाल और भारत की सीमा के निर्धारण का काम ज्यादातर पूरा कर लिया गया है। हालांकि नदी वाले इलाकों में ये काम पूरा नहीं हो पाया है। नेपाल की पश्चिमी सीमा पर महाकाली नदी और दक्षिणी सीमा पर गंडक नदी दोनों देशों की सीमा निर्धारण करती है, लेकिन यहाँ नक्शा तय करने का काम अभी भी अधूरा है।
दोनों देशों के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस महाकाली और गंडक नदी पर सीमांकन के बिंदुओं के निर्धारण पर सहमत नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि नदियों के बहाव की दिशा बदलती रहती है। इन नदियों का रुख बीते दशकों में लगातार बदलता रहा है। lipulek का विवाद ऐसे ही इलाके से जुड़ा हुआ है। नेपाल का कहना रहा है कि lipulek पर्वत महाकाली नदी के पूर्व में स्थित है, जिसकी वजह से कुदरती तौर पर यह इलाका नेपाल का हिस्सा बन जाता है और ये बात सुगौली की संधि में भी साफ तौर पर कही गई है। एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के अनुसार सुगौली की संधि से ब्रिटेन नेपाल युद्ध की औपचारिक तौर पर समाप्ति हुई थी। संधि की शर्तों के तहत नेपाल ने तराई के विवादास्पद इलाके और महाकाली नदी के पश्चिम में सतलुज नदी के किनारे तक जीती हुई जमीन पर अपना दावा छोड़ दिया था। अगर सुगौली की संधि ये स्पष्ट रूप से कहती है कि महाकाली नदी का पूर्व का इलाका नेपाल का है, तो फिर समस्या कहाँ है? नेपाली इतिहासकारों और सर्वे अधिकारियों का कहना है कि दोनों देशों के बीच गलतफहमी इस बात को लेकर है कि महाकाली नदी का उद्गम स्थल कहाँ है और विवाद की जड़ यही है। इसीलिए सवाल उठता है कि महाकाली नदी कहाँ से निकलती है, limpiyadhura की पहाड़ियों से या फिर lipulek से। गुंजी गांव के पास जहां lipulek जाने वाली सीमा सड़क बीते शुक्रवार खोली गई थी, वहां दो छोटी नदियां आकर मिलती है। एक धारा दक्षिण पूर्व के limpiyadhura की पहाड़ियों से निकलकर आती है तो दूसरी धारा दक्षिण में lipulek से आती है। नेपाल के विशेषज्ञ और अधिकारियों का कहना है कि महाकाली नदी limpiyadhura से निकलकर उत्तर पश्चिम में भारत के उत्तराखंड की ओर बढ़ती है, लेकिन इसके ठीक उलट भारतीय पक्ष का कहना है कि महाकाली नदी का रुख नेपाल की ओर उत्तर पूर्व में है। उनका कहना है कि lipulek से निकलने वाली जलधारा ही दरअसल महाकाली नदी का स्रोत है और इसी से दोनों पड़ोसी देशों की सीमाओं का निर्धारण होता है। आठ मई को lipulek के लिए सड़क मार्ग खोले जाने के बाद आई नेपाल की कड़ी प्रतिक्रिया पर भारत ने इस फैसले का बचाव करते हुए कहा कि किसी भी नेपाली क्षेत्र का अतिक्रमण नहीं किया गया है और ये सीमा सड़क कैलाश मानसरोवर की पारंपरिक धार्मिक यात्रा के रूट पर ही बनाई गई है। लेकिन नेपाली इतिहासकारों, अधिकारियों और जहां से भारत ने आठ मई को lipulek जाने वाली सड़क का रास्ता खोला है, यानी गुंजी गांव के लोगों का ये कहना है कि नेपाली पक्ष के पास इस बात को लेकर पर्याप्त सबूत हैं कि सुगौली की संधि के अनुसार lipulek और उस इलाके के कई गांव नेपाली क्षेत्र में आते हैं। विवाद दूसरे इलाकों को लेकर भी है। नेपाल की सरकार लगातार इस बात पर जोर देती रही है कि lipulek और गुंजी गांव के अलावा भारत ने महाकाली नदी के उत्तर में उससे लगे कई इलाकों पर भी अपना कब्जा कर रखा है, जिसमें kalapani भी शामिल है। kalapani में भारत चीन युद्ध के दौरान 1950 में आईटीबीपी ने अपनी चौकी स्थापित की थी। इसके अलावा सुदूर पश्चिम में स्थित limpiyadhura को लेकर भी दोनों देशों के बीच विवाद है।
वहीं नेपाल की राष्ट्रीय राजनीति में तीन दशक से भी ज्यादा समय से महाकाली kalapani का मुद्दा उठता रहा है। नेपाल के सर्वे विभाग के अधिकारियों का कहना है कि lipulek और kalapani हिमालय क्षेत्र के सुदूर इलाके हैं जहां पहुंचना बहुत मुश्किल है और वहां कोई इंसानी आबादी नहीं रहती। यही वजह है कि नेपाल ने वहां सीमा सुरक्षा चौकी स्थापित नहीं की। अधिकारी ये भी कहते हैं कि सुगौली की संधि के अलावा नेपाल के पास और भी सबूत हैं, जिनमें संधि पर दस्तखत से पहले ब्रितानी अधिकारियों को लिखी चिट्ठी और उस दौर के दस्तावेज शामिल हैं। नेपाल kalapani और गुंजी के स्थानीय लोगों की मालगुजारी रसीद और नेपाली मतदाता होने का पहचान पत्र भी सबूत के तौर पर दिखा रहा है। इसके अलावा साल 1908 में मानसरोवर की यात्रा करने वाले भारतीय संत योगी भगवान श्रीहंस और 30 और 40 के दशक में वहां जाने वाले स्वामी प्रणवानंद ने भी अपने यात्रा संस्मरणों में lipulek के दक्षिण में छांगरू गांव में नेपाली सुरक्षाकर्मियों की मौजूदगी के बारे में विस्तार से लिखा है। कई नेपाली अधिकारियों और पत्रकारों ने बीते दशकों में kalapani की यात्रा के बाद वहां के स्थानीय लोगों के पास मौजूद उनके नेपाली दस्तावेज इकट्ठा किए हैं। इनमें lipulek से लगे गुंजी गांव और kalapani के आसपास के गांव भी शामिल हैं। भारत नेपाल के दावे को खारिज करता रहा है। काठमांडू में भारतीय दूतावास और उसके विदेश मंत्रालय ने अपनी तरफ से माहौल शांत करने की कोशिश करते हुए कहा है कि दोनों देशों के विदेश सचिव स्तर की वार्ता में इन मुद्दों पर बात की जाएगी। नेपाल में संसद से सड़क तक भारत विरोधी नारे गूंज रहे हैं और इसके बावजूद kalapani और lipulek को लेकर दोनों देशों के बीच छिड़ा विवाद सुलझता हुआ नहीं दिख रहा। नेपाल की कैबिनेट ने एक अहम फैसले में नेपाल का नया राजनीतिक नक्शा जारी किया है। इस नक्शे में limpiyadhura kalapani और lipulek को नेपाल की सीमा का हिस्सा दिखाया गया है। नेपाल की कैबिनेट ने इसे अपना जायज दावा करार देते हुए कहा कि महाकाली यानी शारदा नदी का स्रोत दरअसल limpiyadhura ही है, जो फिलहाल भारत के उत्तराखंड का हिस्सा है। भारत इससे इनकार करता रहा है। नेपाल की कैबिनेट का फैसला भारत की ओर से lipulek इलाके में सीमा सड़क के उद्घाटन के 10 दिनों बाद आया है। lipulek से होकर ही तिब्बत, चीन के मानसरोवर जाने का रास्ता है। इस सड़क के बनाए जाने के बाद नेपाल ने कड़े शब्दों में भारत के कदम का विरोध किया था। भारत के कदम का विरोध काठमांडू में नेपाल की संसद से लेकर काठमांडू की सड़कों तक दिखा। दरअसल छह महीने पहले भारत ने अपना नया राजनीतिक नक्शा जारी किया था, जिसमें जम्मू और कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में दिखाया गया था। इस नक्शे में limpiyadhura kalapani और lipulek को भारत का हिस्सा बताया गया था। नेपाल इन इलाकों पर लंबे समय से अपना दावा जताता रहा है। नेपाल के कृषि और सहकारिता मामलों के मंत्री घनश्याम भूसाल ने कांतिपुर टेलीविजन से कहा, ये नई शुरुआत है।
लेकिन ये नई बात नहीं है। हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि महाकाली नदी के पूरब का हिस्सा नेपाल का है। अब सरकार ने आधिकारिक तौर पर उसे नक्शे में भी शामिल कर लिया है। हालांकि घनश्याम भूसाल ने ये भी कहा है कि इस मसले पर आधिकारिक हल के लिए भारत के साथ कूटनीतिक बातचीत जारी रहेगी। माना जा रहा है कि दोनों देशों के बीच विदेश सचिव स्तर की बातचीत कोविड 19 संकट के खत्म होने के बाद हो सकती है। सोमवार को हुए नेपाली कैबिनेट के फैसले के बाद माना जा रहा है कि नेपाल की सरकार अपने अधिकारियों और स्थानीय निकायों को सरकारी दफ्तरों में इस नए नक्शे के इस्तेमाल के लिए कहेगी। इस नक्शे को शैक्षणिक संस्थानों में भी पढ़ाया जाएगा और दूसरे साझेदारों के साथ शेयर किया जाएगा। कालापानी और गुंजी के रास्ते lipulek तक नई सड़क के उद्घाटन के भारत के एकतरफा फैसले के बाद नेपाल ने कालापानी और lipulek क्षेत्रों पर अपने पुराने दावों को फिर दोहराया और काठमांडू में भारत के राजदूत और भारतीय विदेश मंत्रालय को नेपाल की चिंताओं से अवगत कराया था। इससे पहले नेपाल ने कहा था कि भारत ने जिस सड़क का निर्माण उसकी जमीन पर किया है, वो जमीन भारत को लीज पर तो दी जा सकती है, लेकिन उस पर दावा नहीं छोड़ा जा सकता। बुधवार को lipulek विवाद पर नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने एक सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, जिसमें पूर्व प्रधानमंत्रियों ने भी हिस्सा लिया था। lipulek वो इलाका है जो चीन, नेपाल और भारत की सीमाओं से लगता है। lipulek में कथित अतिक्रमण के मुद्दे को लेकर नेपाल में भारत विरोधी प्रदर्शनों का सिलसिला भी जारी है। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली की सरकार ने इस सिलसिले में भारत के समक्ष lipulek इलाके पर नेपाल के दावे को दोहराते हुए कड़े शब्दों में कूटनीतिक विरोध दर्ज कराया है। उत्तराखंड के धारचूला के पूरब में महाकाली नदी के किनारे नेपाल का दार्चुला जिला पड़ता है। महाकाली नदी नेपाल भारत की सीमा के तौर पर भी काम करती है। नेपाल सरकार का कहना है कि भारत ने उसके lipulek इलाके में 22 किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण किया है। नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। भारत चीन के बीच हुए समझौते को लेकर नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। नेपाल का कहना है कि इस समझौते के लिए ना तो भारत ने और ना ही चीन ने उसे भरोसे में लिया, जबकि प्रस्तावित सड़क उसके इलाके से होकर गुजरने वाली थी। इस सप्ताह जब काठमांडू में भारत विरोधी प्रदर्शन अपने चरम पर थे तो नेपाल ने बुधवार को एक और बड़ा फैसला किया। उसने पहली बार महाकाली नदी से लगे सीमावर्ती इलाके में आर्म्ड पुलिस फोर्स एपीएफ की एक टीम भेजी है। कालापानी से लगे छांगरू गांव में एपीएफ ने एक सीमा चौकी स्थापित की है। एपीएफ का ढांचा भारत के सशस्त्र सीमा बल और भारत तिब्बत सीमा पुलिस की तरह ही है। साल 1816 में हुई सुगौली की संधि पर दस्तखत के 204 साल बाद नेपाल ने आखिरकार तीन देशों की सीमा से लगने वाले अपने इस इलाके की सुरक्षा के लिए कदम उठाया है। दो साल तक चले ब्रिटेन नेपाल युद्ध के बाद सुगौली की संधि हुई थी, जिसके तहत महाकाली नदी के पश्चिमी इलाके की जीती हुई जमीन पर नेपाल को अपना कब्जा छोड़ना पड़ा था। कालापानी विवाद के बाद इस सप्ताह lipulek को लेकर काठमांडू में हुए विरोध प्रदर्शन और भारत नेपाल के कूटनीतिक घमासान से एक बार फिर दोनों देशों के संबंधों में खटास आ गई है। हालांकि विवाद के कुछ एक मुद्दों को छोड़ दें तो दोनों देशों के संबंध हाल के समय में तकरीबन मधुर ही रहे हैं। इसी महीने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केपी शर्मा ओली ने कोविड 19 की महामारी के खिलाफ एकजुट रहने की प्रतिबद्धता जताई थी। लेकिन lipulek में भारत के सड़क बनाने की घटना ने कई नेपालियों को नाराज कर दिया है। यहां तक कि प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली को ये स्पष्ट करना पड़ा कि नेपाल अपनी जमीन का एक इंच भी नहीं छोड़ेगा। ऐसे में सवाल उठता है कि अचानक पैदा हुए lipulek विवाद के कारण क्या भारत नेपाल मैत्री खत्म हो जाएगी? महाकाली नदी के उद्गम वाला ये पहाड़ी इलाका नेपाल के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है? और ये सवाल भी उतना ही मायने रखता है कि lipulek भारत के लिए भी रणनीतिक दृष्टि से इतना अहम क्यों है? नेपाल भारत संबंधों पर कई भारतीय विश्लेषकों का कहना है कि सभ्यता, संस्कृति, इतिहास और भूगोल की दृष्टि से कोई भी दो देश इतनी नजदीकी नहीं रखते हैं जितने की भारत और नेपाल हैं। लेकिन 1800 किलोमीटर लंबी सीमा पर दोनों देशों के दरमियान कभी न खत्म होने वाले कई सीमा विवाद भी हैं। दोनों देशों की सरहद ज्यादातर खुली हुई और आड़ी तिरछी भी है। हालांकि अब सीमा पर चौकसी के लिए सुरक्षा बलों की तैनाती बढ़ी है। मुश्किल इस बात को लेकर ज्यादा है कि दोनों देशों की सीमाओं का निर्धारण पूरी तरह से नहीं हो पाया है। महाकाली यानी शारदा और गंडक यानी नारायणी जैसी नदियां दोनों इलाकों में सीमांकन तय करती हैं। वहां मॉनसून के दिनों में आने वाली बाढ़ से तस्वीर बदल जाती है। नदियों का रुख भी साल दर साल बदलता रहता है। कई जगहों पर तो सीमा तय करने वाले पुराने खंभे अभी भी खड़े हैं, लेकिन स्थानीय लोग भी उनकी कद्र नहीं करते। सामान्य परिस्थितियों में लोगों का एक देश से दूसरे देश आना जाना लगा रहता है। भारत और नेपाल के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस सालों की साझा कोशिश के बावजूद अभी तक कोई ऐसा नक्शा नहीं बना पाए हैं जिस पर दोनों देश सहमत हों। नेपाल के सर्वे विभाग के पूर्व महानिदेशक बुद्धिनारायण श्रेष्ठ की रिपोर्ट के मुताबिक साल 1850 और 1856 में भारत और नेपाली अधिकारियों ने मिलकर एक नक्शा तैयार किया था। बुद्धिनारायण श्रेष्ठ के मुताबिक महाकाली नदी limpiyadhura कालापानी से उत्तर पश्चिम में 16 किलोमीटर दूर से निकलती है और सुगौली की संधि में इस नदी को दोनों देशों की सरहद करार दिया गया था। इसलिए इससे साबित होता है कि kalapani नेपाल का हिस्सा है। लेकिन भारत इन नक्शों को सबूत के तौर पर स्वीकार करने से इनकार करता है। भारतीय पक्ष का कहना है कि इसकी जगह 1875 के नक्शे पर विचार किया जाना चाहिए, जिसमें महाकाली नदी का उद्गम kalapani के पूर्व में दिखलाया गया था। गौरतलब है कि 1875 के नक्शे पर नेपाल के दस्तखत नहीं हैं। काठमांडू में इस मामले पर जानकारी रखने वाले अधिकारियों का कहना है कि नेपाल और भारत की सीमा के निर्धारण का काम ज्यादातर पूरा कर लिया गया है। हालांकि नदी वाले इलाकों में ये काम पूरा नहीं हो पाया है। नेपाल की पश्चिमी सीमा पर महाकाली नदी और दक्षिणी सीमा पर गंडक नदी दोनों देशों की सीमा निर्धारण करती है, लेकिन यहाँ नक्शा तय करने का काम अभी भी अधूरा है। दोनों देशों के सर्वे अधिकारी और टेक्नीशियंस महाकाली और गंडक नदी पर सीमांकन के बिंदुओं के निर्धारण पर सहमत नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि नदियों के बहाव की दिशा बदलती रहती है। इन नदियों का रुख बीते दशकों में लगातार बदलता रहा है। lipulek का विवाद ऐसे ही इलाके से जुड़ा हुआ है। नेपाल का कहना रहा है कि lipulek पर्वत महाकाली नदी के पूर्व में स्थित है, जिसकी वजह से कुदरती तौर पर ये इलाका नेपाल का हिस्सा बन जाता है और ये बात सुगौली की संधि में भी साफ तौर पर कही गई है। एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के अनुसार सुगौली की संधि से ब्रिटेन नेपाल युद्ध की औपचारिक तौर पर समाप्ति हुई थी। संधि की शर्तों के तहत नेपाल ने तराई के विवादास्पद इलाके और महाकाली नदी के पश्चिम में सतलुज नदी के किनारे तक जीती हुई जमीन पर अपना दावा छोड़ दिया था। अगर सुगौली की संधि ये स्पष्ट रूप से कहती है कि महाकाली नदी का पूर्व का इलाका नेपाल का है, तो फिर समस्या कहाँ है? नेपाली इतिहासकारों और सर्वे अधिकारियों का कहना है कि दोनों देशों के बीच गलतफहमी इस बात को लेकर है कि महाकाली नदी का उद्गम स्थल कहाँ है और विवाद की जड़ यही है। इसीलिए सवाल उठता है कि महाकाली नदी कहाँ से निकलती है, limpiyadhura की पहाड़ियों से या फिर lipulek से। गुंजी गांव के पास जहां lipulek जाने वाली सीमा सड़क बीते शुक्रवार खोली गई थी, वहां दो छोटी नदियां आकर मिलती है। एक धारा दक्षिण पूर्व के limpiyadhura की पहाड़ियों से निकलकर आती है, तो दूसरी धारा दक्षिण में lipulek से आती है। नेपाल के विशेषज्ञ और अधिकारियों का कहना है कि महाकाली नदी limpiyadhura से निकलकर उत्तर पश्चिम में भारत के उत्तराखंड की ओर बढ़ती है, लेकिन इसके ठीक उलट भारतीय पक्ष का कहना है कि महाकाली नदी का रुख नेपाल की ओर उत्तर पूर्व में है। उनका कहना है कि lipulek से निकलने वाली जलधारा ही दरअसल महाकाली नदी का स्रोत है और इसी से दोनों पड़ोसी देशों की सीमाओं का निर्धारण होता है।
आठ मई को lipulek के लिए सड़क मार्ग खोले जाने के बाद आई नेपाल की कड़ी प्रतिक्रिया पर भारत ने इस फैसले का बचाव करते हुए कहा कि किसी भी नेपाली क्षेत्र का अतिक्रमण नहीं किया गया है और ये सीमा सड़क कैलाश मानसरोवर की पारंपरिक धार्मिक यात्रा के रूट पर ही बनाई गई है। लेकिन नेपाली इतिहासकारों, अधिकारियों और जहां से भारत ने 8 मई को lipulek जाने वाली सड़क का रास्ता खोला है, यानी गुंजी गांव के लोगों का ये कहना है कि नेपाली पक्ष के पास इस बात को लेकर पर्याप्त सबूत हैं कि सुगौली की संधि के अनुसार lipulek और उस इलाके के कई गांव नेपाली क्षेत्र में आते हैं। विवाद दूसरे इलाकों को लेकर भी है। नेपाल की सरकार लगातार इस बात पर जोर देती रही है कि lipulek और गुंजी गांव के अलावा भारत ने महाकाली नदी के उत्तर में उससे लगे कई इलाकों पर भी अपना कब्जा कर रखा है, जिसमें kalapani भी शामिल है। kalapani में भारत चीन युद्ध के दौरान 1950 में आईटीबीपी ने अपनी चौकी स्थापित की थी। इसके अलावा सुदूर पश्चिम में स्थित limpiyadhura को लेकर भी दोनों देशों के बीच विवाद है। वहीं नेपाल की राष्ट्रीय राजनीति में तीन दशक से भी ज्यादा समय से महाकाली kalapani का मुद्दा उठता रहा है। नेपाल के सर्वे विभाग के अधिकारियों का कहना है कि lipulek और kalapani हिमालय क्षेत्र के सुदूर इलाके हैं जहां पहुंचना बहुत मुश्किल है और वहां कोई इंसानी आबादी नहीं रहती। यही वजह है कि नेपाल ने वहां सीमा सुरक्षा चौकी स्थापित नहीं की। अधिकारी ये भी कहते हैं कि सुगौली की संधि के अलावा नेपाल के पास और भी सबूत हैं, जिनमें संधि पर दस्तखत से पहले ब्रितानी अधिकारियों को लिखी चिट्ठी और उस दौर के दस्तावेज शामिल हैं। नेपाल kalapani और गुंजी के स्थानीय लोगों की मालगुजारी रसीद और नेपाली मतदाता होने का पहचान पत्र भी सबूत के तौर पर दिखा रहा है। इसके अलावा साल 1908 में मानसरोवर की यात्रा करने वाले भारतीय संत योगी भगवान श्रीहंस और 30 और 40 के दशक में वहां जाने वाले स्वामी प्रणवानंद ने भी अपने यात्रा संस्मरणों में lipulek के दक्षिण में छांगरू गांव में नेपाली सुरक्षाकर्मियों की मौजूदगी के बारे में विस्तार से लिखा है। कई नेपाली अधिकारियों और पत्रकारों ने बीते दशकों में kalapani की यात्रा के बाद वहां के स्थानीय लोगों के पास मौजूद उनके नेपाली दस्तावेज इकट्ठा किए हैं। इनमें lipulek से लगे गुंजी गांव और kalapani के आसपास के गांव भी शामिल हैं। भारत नेपाल के दावे को खारिज करता रहा है। काठमांडू में भारतीय दूतावास और उसके विदेश मंत्रालय ने अपनी तरफ से माहौल शांत करने की कोशिश करते हुए कहा है कि दोनों देशों के विदेश सचिव स्तर की वार्ता में इन मुद्दों पर बात की जाएगी। नेपाल में संसद से सड़क तक भारत विरोधी नारे गूंज रहे हैं और इसके बावजूद kalapani और lipulek को लेकर दोनों देशों के बीच छिड़ा विवाद सुलझता हुआ नहीं दिख रहा।
नेपाल की कैबिनेट ने एक अहम फैसले में नेपाल का नया राजनीतिक नक्शा जारी किया है। इस नक्शे में limpiyadhura, कालापानी और lipulek को नेपाल की सीमा का हिस्सा दिखाया गया है। नेपाल की कैबिनेट ने इसे अपना जायज दावा करार देते हुए कहा कि महाकाली यानी शारदा नदी का स्रोत दरअसल limpiyadhura ही है, जो फिलहाल भारत के उत्तराखंड का हिस्सा है। भारत इससे इनकार करता रहा है। नेपाल की कैबिनेट का फैसला भारत की ओर से lipulek इलाके में सीमा सड़क के उद्घाटन के 10 दिनों बाद आया है। lipulek से होकर ही तिब्बत, चीन के मानसरोवर जाने का रास्ता है। इस सड़क के बनाए जाने के बाद नेपाल ने कड़े शब्दों में भारत के कदम का विरोध किया था। भारत के कदम का विरोध काठमांडू में नेपाल की संसद से लेकर काठमांडू की सड़कों तक दिखा। दरअसल छह महीने पहले भारत ने अपना नया राजनीतिक नक्शा जारी किया था, जिसमें जम्मू और कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में दिखाया गया था। इस नक्शे में limpiyadhura, कालापानी और lipulek को भारत का हिस्सा बताया गया था। नेपाल इन इलाकों पर लंबे समय से अपना दावा जताता रहा है। नेपाल के कृषि और सहकारिता मामलों के मंत्री घनश्याम भूसाल ने कांतिपुर टेलीविजन से कहा, ये नई शुरुआत है, लेकिन ये नई बात नहीं है। हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि महाकाली नदी के पूरब का हिस्सा नेपाल का है। अब सरकार ने आधिकारिक तौर पर उसे नक्शे में भी शामिल कर लिया है। हालांकि घनश्याम भूसाल ने ये भी कहा है कि इस मसले पर आधिकारिक हल के लिए भारत के साथ कूटनीतिक बातचीत जारी रहेगी। माना जा रहा है कि दोनों देशों के बीच विदेश सचिव स्तर की बातचीत कोविड 19 संकट के खत्म होने के बाद हो सकती है। सोमवार को हुए नेपाली कैबिनेट के फैसले के बाद माना जा रहा है कि नेपाल की सरकार अपने अधिकारियों और स्थानीय निकायों को सरकारी दफ्तरों में इस नए नक्शे के इस्तेमाल के लिए कहेगी। इस नक्शे को शैक्षणिक संस्थानों में भी पढ़ाया जाएगा और दूसरे साझेदारों के साथ शेयर किया जाएगा। कालापानी और गुंजी के रास्ते lipulek तक नई सड़क के उद्घाटन के भारत के एकतरफा फैसले के बाद नेपाल ने कालापानी और lipulek क्षेत्रों पर अपने पुराने दावों को फिर दोहराया और काठमांडू में भारत के राजदूत।